आज बात करते हैं क्लास 10th की हिंदी आपका विशे है और इसमें हम गद्य में chapter नमर 15 पढ़ रहे हैं और आज के जो हमारे लेकर कवी हैं उनका नाम है रामधारी सिंग दिनकर और रामधारी सिंग दिनकर के इस वीडियो में हम जीवन परिचे और पारट परिचे के बारे में पढ़ेंगे और जो उनका chapter है वो हम next वीडियो में करेंगे ताकि थोड़ी lengthy वीडियो ना हो जाए आपके लिए तो आईए बात करते हैं पहले रामदारी सिंग दिनकर के जीवन परीचे और जो मारा chapter है इरश्या तुने गई मेरे मन से के पाठ परीचे तो देखे सबसे पहले अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं रामदारी सिंग दिनकर का जनम जो है वो 1908 में हुआ था और इनकी मृत्यू कब हुई थी इनकी मृत्यू हुई थी 1974 के अंदर इनकी मृत्यू हुई थी तो देखिए रामदारी से हैं दिनकर का जनम 1908 में और मिरत्यू 1924 में होई थी आईए बात करते हैं इनके जीवन परीचे के बारे में जीवन परीचे राष्ट्री है सांस्कृति कावेधारा के पर्मुक कवियों में दिनकर जी का नाम जो है वो अगरनिय है मैथेली शेरन गुप्त के बाद जी हाँ किसके बाद मैथेली शेरन गुप्त जी के बाद दिनकर राष्ट कवी के रूप में जाने जाते हैं यानि अगर आप से ये पुछा जाए कि राष्ट कवी के रूप में कौन परसीदया तो नाम आता है मैथेली शेरन गुप्त और मैतिलिस रनगुपत के बाद अगर किसे का नाम आता है तो वो है रामधारी सिंग दिनकर का जनम कहां हुआ था तो देखिए इनकी बात अगर करें तो इनका जनम बिहार के मुंगेर जिले में हो दा है ये important question बनता है आपका कि रामदारी सिंग दिनकर जी का जनम का हुआ था बिहार के मुंगेर जिले के अंदर इनका जनम हुआ था और जो गाउं था उसका नाम था सिम्रिया गाउं और एक साधारन किसान परिवार में इनका जनम हुआ तो दीखे रामदरी सिंग दिंकरजी जो है इनका जनम मुंगेर जिले बिहार में एक छोटा सा गावः जिसका नामी सिमरिया वहाँ एक सादरन किसान परिवार में इनका जनम हुआ था अब बात करते हैं इनकी सिंख्षा की अब यहां से आपका एक प्रेशन ओर बन जाता है मीत इंट करें को और संस्क्रिति के रचनाय को zapiko इनके दोरा लिखा गया एक काव्य है जिसका नाम है कुरू छेत्र उसे विश्व के सो सर्वस्रेश्ट काव्यों में 74 इस्थान दिया गया है जो इनके लिए बहुती एक समान जनक बात है देखी क्या है बारती ग्यानपिट पुरुषकार मिला इनकी कृति उर्वशी को साहि इस्थान मिला है यह 1952 में बारत्य संस्थ के सदस्य भी रहे हैं और 12 सरकार द्वारा उनको पदम बूशन से अलंकरित क्या है इनकी प्रुषकार मिला है पदम बूशन अब अगर बात करें कि इनकी परमुक कृतियों के नाम लिखो तो इनकी परमुक किरतियों के अगर हम इर्षय तूना गई मेरे मन से पार्ट परिच्चे के इस वीडियो में बात कर रहे हैं और नेक्स वीडियो पूरा चैप्टर एक्स्प्रें करूंगा वैं आपके लिए पार्ट परिच्चे देखे क्या है इर्षय तूना गई मेरे मन से इर्षय क्या होता है जलन होता है प में से लिए एक टॉपिक लिया गया है इर्शया तूना गई मेरे मन से प्रस्तूत निबंद में ये एक निबंद है कवी रामदारी सिंग दिनकर मानव चरित्र की सबसे ब्यावय बुराई इर्शया के बारे में उलेक कर रहे हैं जलन करता है कवी ने चरित्र की कमजोरियों को उदारन में बखोवी स्पस्ट किया है कि किस परकार इशया व्यक्ति अपने पास उपलब सादिनों से आनद ने उठाकर दूसरों के पास उपलव साधनों से कुड़कर अपने जीवन मुल्यों का हास करता है कि एक वैक्ति अपने साधनों का अनद नहीं लेता लेकिन सामने वाले के पास क्या साधन क्या फैसिलेटी जा उनको देखकर वो जलता रहता है कवी रामदारे सिंग दिनकर ने एक तरफ इर्शालू लोगों से बचने का उपाये बताया है इसमें बताया कि किस प्रकार आप इर्शालू लोगों से बच सकते हो तो दूसरी तरफ जो लोग इर्शालू सभाव के हैं वो किस परकार इर्श्या की लस्ते बच सकते हैं इनके लिए भी रास्ता किनने बताया रामदर्य सिंग्andır ने बताया है कि आप इर्शालू लोगों से कैसे बच सकते हैं और वो लोग जिनको जलन होती है दोसरों को देखे वो अपनी बुरी लश से कैसे बच सकते हैं वही इस चैप्टर में बताया गया और निश्या ही यह जो निबंध है सबाविक मानव कमजोरियों मानवे कमजोरियों को दृष्टिपात कराने में भाव और बाशा की एक बैपटर में इनको क्या मिला उरव उनकी जो क्रिती матी उसे बाठति ग्यान पिदब पुरष्कार मिला और संस्क्रित के चार अध्याय को साहितियक अद्य प्रूष्कार पिला इनका एक और ग्रंथ है जिसका नाम है कुरुट्चेतर जो विश्व के सो सर्शेष्ट कावे गरंतों में चोतरवा इस्थानु से दिया गया रामदारी सिंग दिनकरजी 1952 में बारतिय संसद के सदस्य भी रहें और 12 सरकार से इनको कौन सा प्रुषकार मिला है पदम भूशन मिला है इनकी क्रितियों की बात करें तो रेणुका, हुंका, रस्वंती, कुरूशेत्र, उर्वशी और परसुराम की पर्तिग्या इनकी कुछ क्रितिया भी है पार्ट प्रेचे में पहला ही लाइन आपके मैतापून प्रेशन बनता है कि इर्ष्या तू ने गई मेरे मंद से ये निबंद कौन सी बुस्तक से संकलीत है तो उस बुस्तक का नाम क्या है अर्द नारिश्वर क्या नाम है अर्द नारिश्वर मिलते हैं नेक्ट वीडियो के साथ थैंक यू